नमस्कार मित्रों, आइए सुनते हैं कहानी जादू, जिसके लेखक हैं मुंशी प्रेमचंद। नीला, तुमने उसे क्यों लिखा? मीना, किसको? उसी को। मैं नहीं समझती। खूब समझती हो। जिस आदमी ने मेरा अपमान किया, गली गली मेरा नाम बेचता फिरा, उसे तुम मुँह लगाती हो, क्या यह उचित है? तुम गलत कहती हो। तुमने उसे खत नहीं लिखा? कभी नहीं। तो मेरी गलती थी, क्षमा करो। तुम मेरी बहन न होती तो मैं तुमसे यह सवाल भी न पूछती। मैंने किसी को खत नहीं लिखा। मुझे यह सुनकर खुशी हुई। तुम मुस्कुराती क्यों हो? मैं? जी हाँ, आप। मैं तो जरा भी नहीं मुस्कुराई। क्या मैं अंधी हूँ? यह तो तुम अपने मुँह से ही कहती हो। तुम क्यों मुस्कुराई? मैं सच कहती हूँ, जरा भी नहीं मुस्कुराई। मैंने अपनी आँखों से देखा। अब मैं कैसे तुम्हें विश्वास दिलाऊं? तुम आँखों में धूल झोंकती हो। अच्छा मुस्कुराई बस, या जान लोगी? तुम्हें किसी के ऊपर मुस्कुराने का क्या अधिकार है? तेरे पैरों पड़ती हूँ नीला, मेरा गला छोड़ दे। मैं बिल्कुल नहीं मुस्कुराई। मैं ऐसी अनीली नहीं हूँ, यह मैं जानती हूँ। तुमने मुझे हमेशा झूठी समझा है। तू आज किसका मुंह देखकर उठी है? तुम्हारा। तू मुझे थोड़ा संखिया क्यों नहीं दे देती? हाँ, मैं तो हत्यारिन हूँ ही। मैं तो नहीं कहती। अब और कैसे कहोगी? क्या ढोल बजाकर? मैं हत्यारिन हूँ, मदमाती हूँ, दीदा दिलेर हूँ, तुम सर्वगुणागारी हो, सीता हो, सावित्री हो। अब खुश हुई? लो कहती हूँ, मैंने उन्हें पत्र लिखा। फिर तुमसे मतलब? तुम कौन होती हो मुझसे जवाब तलब करने वाली? अच्छा किया लिखा, सचमुच मेरी बेवकूफ़ी थी कि मैंने तुमसे पूछा। हमारी खुशी, हम जिसको चाहेंगे खत लिखेंगे, जिससे चाहेंगे बोलेंगे। तुम कौन होती हो रोकने वाली? तुमसे तो मैं नहीं पूछने जाती, हालांकि रोज़ तुम्हें पुलिंदों पत्र लिखते देखती हूँ। जब तुमने शर्म ही भून खाई तो जो चाहो करो, अख्तियार है। और तुम कब से बड़ी लज्जावती बन गई? सोचती होगी अम्मा से कह दूंगी, यहाँ इसकी परवाह नहीं है। मैंने उन्हें पत्र भी लिखा, उनसे पार्क में मिली थी, बातचीत भी की थी। जाकर अम्मा से, दादा से और सारे मोहल्ले से कह दो। जो जैसा करेगा आप भोगेगा, मैं क्यों किसी से कहने जाऊं।
ओहो, बड़ी धैर्य वाली, यह क्यों नहीं कहती अंगूर खट्टे हैं। जो तुम कहो वही ठीक है। दिल में जली जाती हो, मेरी बला जले। रो दो जरा। तुम खुद रो, मेरा अंगूठा रोए। मुझे उन्होंने एक रिस्ट वॉच भेंट दी है, दिखाऊं? मुबारक हो, मेरी आंखों का सनीचर ना दूर होगा। मैं कहती हूँ तुम इतनी जलती क्यों हो? अगर मैं तुमसे जलती हूँ तो मेरी आंखें पट्टम हो जाएं। तुम जितना ही जलोगी मैं उतना ही जलाऊंगी। मैं जलूंगी ही नहीं। जल रही हो साफ। कब संदेशा आएगा? जल मरो। पहले तेरी भावरें देख लूँ। भावरों की चाट तुम्ही को रहती है। अच्छा, तो क्या बिना भावरों का ब्याह होगा? यह ढकोसले तुम्हें मुबारक रहें, मेरे लिए प्रेम काफ़ी है। तो क्या तू सचमुच? मैं किसी से नहीं डरती। यहाँ तक नौबत पहुँच गई और तू कह रही थी मैंने उसे पत्र नहीं लिखा और कस्में खा रही थी। क्यों अपने दिल का हाल बतलाऊं? मैं तो तुझसे पूछती ना थी, मगर तू आप ही आप बक चली। तुम मुस्कराई क्यों? इसलिए कि वह शैतान तुम्हारे साथ भी वही दगा करेगा जो उसने मेरे साथ किया, और फिर तुम्हारे विषय में भी वैसी ही बातें कहता फिरेगा, और फिर तुम मेरी तरह उसके नाम को रोओगी। तुमसे उन्हें प्रेम नहीं था, मुझसे मेरे पैरों पर सिर रखकर रोता था और कहता था कि मैं मर जाऊंगा और जहर खा लूँगा। सच कहती हो? बिल्कुल सच। यह तो वह मुझसे भी कहते हैं। सच? तुम्हारे सिर की कसम। और मैं समझ रही थी अभी वह दाने बिखेर रहा है। क्या वह सचमुच पक्का शिकारी है? मीना सिर पर हाथ रखकर चिंता में डूब जाती है।